दोस्तों, बहुत सारे लोग जो प्योर vegetarian diet खाते हैं या जो नॉन वेज नहीं खाते हैं, उनके मन में अक्सर ये शंका रहती है कि क्या जो उनकी diet है, जो vegetarian diet है, उसमें पर्याप्त मात्रा में Protein उपलब्ध होता है कि नहीं। तो देखिए, ऐसा कुछ भी नहीं है और vegetarian diet से भी आप अच्छी खासी मात्रा में Protein ले सकते हैं। और यदि आपके मन में इस प्रकार का कोई विचार है कि Protein की requirement पूरी तरीके से नहीं हो पा रही है, तो कुछ मात्रा में बाहर से Protein भी लिया जा सकता है। तो आइए अब चर्चा करते हैं ऐसे कुछ फूड के लिए जो हम आसानी से अपनी diet में शामिल कर सकते हैं और जिससे हमारी जो बॉडी की Protein requirement है वो बहुत ही आसानी से पूरी हो सकती है। तो इसमें क्या करें, हम एक छोटा सा रूटीन बना सकते हैं जिससे कि हमारी diet में Protein की requirement पूरी होती रहे। सबसे पहले प्रातःकाल उठते ही जो बादाम हैं उनको भिगो करके रख दें और वो भीगे हुए कुछ बादाम और 4 के करीब अखरोट साथ में आप अवश्य लेना शुरू कर दें। बहुत अच्छा सोर्स है और अखरोट और बादाम ओवरऑल बॉडी के लिए बहुत अच्छे हैं, Protein के सोर्स भी हैं और इनमें और भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। उसके बाद आप जब भी ब्रेकफास्ट करते हैं तो ब्रेकफास्ट में लोगों की अलग अलग राय होती है। जो व्यक्ति ब्रेकफास्ट में मिल्क लेते हैं उनके लिए मिल्क एक सफिशिएंट diet होती है Protein के लिए, और जो लोग सुबह को मिल्क नहीं लेते हैं वो ऐसे कुछ फूड ले सकते हैं जैसे कि उबले हुए जो छोले होते हैं उसको थोड़ा सा उबाल करके उसमें आवश्यक मात्रा में प्याज या नींबू इस तरीके से उसको टेस्टी बना करके उसको लिया जा सकता है। पर्याप्त मात्रा में Protein वहाँ पर उपलब्ध हो जाया करती है। और साथ ही साथ यदि वो नहीं लेना चाहते तो बाकी की कुछ अंकुरित दालें या अनाज का सेवन किया जा सकता है। अंकुरित दालों में भी पर्याप्त मात्रा में Protein होती है। ठीक इसी प्रकार से भोजन में दालें हैं और दालों के अलावा जो राजमा या छोले इस प्रकार की चीज़ हैं, ये Protein का एक अच्छा सोर्स होते हैं। और कार्बोहाइड्रेट की मात्रा के लिए जो चपाती हैं वो ले सकते हैं। और प्रोबायोटिक्स, यदि पेट के स्वास्थ्य के लिए जो प्रोबायोटिक्स हैं उसमें जो है छाछ और दही, ये अपने आप में एक अच्छा सोर्स माना जाता है। ठीक इसी प्रकार से शाम को भोजन में कुछ बॉडी को एनर्जी देने के लिए कुछ फ्रूट्स का सेवन अवश्य करना चाहिए। और यदि आप चाय या कॉफ़ी लेते हैं या उसका आपको शौक़ है तो सुबह शाम चाय कॉफ़ी ले सकते हैं, लेकिन बहुत अधिक चीनी का सेवन ना करिए, क्योंकि देखिए जो चीनी होती है वो बहुत अच्छा एक बॉडी के लिए कोई भी सिवाय एक एनर्जी के उसका कोई बहुत यूटिलिटी है नहीं, और उतनी हमें पर्याप्त जो एनर्जी है वो Protein और फैट से मिल ही जाती है, क्योंकि घी जब हम लेते हैं तो घी से हमें पर्याप्त मात्रा में एनर्जी मिल जाती है। और इसी प्रकार जो सायंकाल का भोजन है वो 8 बजे से पहले पहले कर लेना चाहिए। ऐसे लोग जो बहुत वाइग्रस एक्सरसाइज करते हैं वो रात को दूध का सेवन कर सकते हैं। और दूध को जो है बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि उसमें हल्दी डाल करके, लेकिन सामान्य दूध का भी प्रयोग आप कर सकते हैं। अब एक बात यहाँ पे आती है कि एडिशनली हम लोग क्या कुछ ऐसी चीज़ें ले सकते हैं वेजिटेरियन जिससे कि हमारी Protein की requirement पूरी हो सके। जी बिल्कुल, एक अच्छा साफ पनीर जो है वो आप ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर, या ब्रेकफास्ट और लंच में ले सकते हैं। डिनर में एक सिंपल मूंग की दाल। मूंग की दाल बहुत ही अच्छा Protein का सोर्स है। देखिए दालें वैसे Protein का सोर्स होती हैं, आप जानते हैं अच्छी प्रकार से, लेकिन बाकी की जो दालें होती हैं जैसे अरहर की दाल या उड़द की दाल है वो थोड़ा हार्ड टू डाइजेस्ट होती हैं। लेकिन मूंग और मसूर की जो दाल होती है, पर्टिकुलरली जो मूंग की दाल होती है वो बहुत ही सॉफ्ट और हल्की होती है और उसमें Protein की भरपूर मात्रा होती है। तो जहाँ तक संभव हो रात्रि में 8 बजे तक मूंग की दाल का ही प्रयोग करना चाहिए। और जो हैवी diet होती हैं जैसे कि राजमा है, जैसे कि छोले हैं, ये पर्टिकुलरली ब्रेकफास्ट या लंच में ही लेने चाहिए ताकि शाम तक उनका आसानी से पाचन हो जाना चाहिए। और दूध और या इस प्रकार से जो है ये आप अपनी diet में सुबह ब्रेकफास्ट और रात में ले सकते हैं। तो इस प्रकार से ये कुछ चीज़ें हैं कि ये हमारी जो Protein की requirement है उसको आसानी से पूरा कर देती हैं, तो इस प्रकार की कोई समस्या नहीं है। फिर भी यदि ऐसा है कि कुछ एमिनो एसिड्स जो एसेंशियल एमिनो एसिड्स हैं यदि वो बॉडी में नहीं जा रहे हैं तो बाहर से वे Protein का हम एज ए फूड सप्लीमेंट प्रयोग कर सकते हैं। बहुत सारी वे प्रोटीन्स जो प्लांट बेस्ड हैं और बहुत सारी वे प्रोटीन्स जो एनिमल बेस्ड भी हैं उनका यूज़ किया जा सकता है। जो प्योरली वेजिटेरियन है वो प्लांट बेस्ड वे Protein का यूज़ कर सकते हैं और उससे उनकी Protein की requirement भरपूर मात्रा में पूरी हो जाती है। Thank you very much.